Ladies and gentlemen, the show starts in three, two, one.
एडवांचल में आपका स्वागत है। मैं आज आप लोगों को फ़ोटोज़, गूगल फ़ोटोज़ के बारे में बताऊंगा। गूगल फ़ोटोज़ को तो आप लोग जानते ही होंगे, आप उस ऐप को तो यूज करते ही होंगे, आप यूज करते हैं, पर उसमें जो भी पर्सनल आप डॉक्यूमेंट रखते हो, पर्सनल चीज़ रखते हो, पर्सनल फ़ोटोज़ रखते हो, पर्सनल वीडियो रखते हो, जो भी कुछ रखते हो, आप लोग तो रखते ही होंगे, पर आप लोगों को ये पता नहीं होगा कि इसके अंदर थ्री ट्रिक, जो कि तीन मैं खुफिया ट्रिक बताऊंगा, जो कि आप गूगल यूज़ करते हो, गूगल फ़ोटोज़ यूज करते हो, पर आप लोगों को वो सेटिंग नहीं मालूम होगा जो मैं आज करके दिखाऊंगा आपको। बहुत ही लाजवाब सेटिंग बनने वाला है। आप जब भी आप फ़ोटोज़ रखते हो, अपने गैलरी में रखते हो, तो वो फ़ोटो आपको आपका सेल फोन का फ़ोटोज़ दूसरा आदमी देख लेता है। पर मैं आज ऐसा खुफिया ट्रिक बताऊंगा, सेटिंग बताऊंगा, जो कि आपको ये फ़ोटो सिर्फ ओनली फॉर आप देखेंगे और कोई नहीं देखेगा। आप जब चाहेंगे तभी देखेगा कोई, नहीं तो नहीं देखेगा। पर्सनली फ़ोटोज़ जो आप रखना चाहोगे कहीं पे छिपा करके, वो फ़ोटोज़ गूगल फ़ोटो अपने पास फोल्डर बना करके रखता है, जो कि पर्सनली आप देखोगे और कोई ओनली फॉर कोई और कोई नहीं देखेगा, ठीक है ना। तो चलो ठीक है, मैं वीडियो को करता हूँ स्टार्ट। मेरा नाम aftab और आप देख रहे हो lifemoment यूट्यूब चैनल। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मैं मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों पे सबसे ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि वो लोग अपना पर्सनली फ़ोटो जो, जो है छिपा के रखना चाहते हैं। तो लाइक करने के बाद शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस करें कि मैं अगला वीडियो बनाऊँ तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन के हिसाब से चला जाए। तो चलो ठीक है, मैं करता हूँ वीडियो को स्टार्ट, ठीक है ना। वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। पहले मैं, मैं फोटोज़ में आ जाता हूँ, गूगल फोटोज़ में आ गया। अब मैं इसमें से चूज कर लूँगा कि मैं सपोज मैं एक टाइल्स ही रख लेता हूँ, इसी में से एक टाइल्स रख लेता हूँ। जैसे सपोज मैं ये रख लिया, ये टाइल्स को रख दिया, तो टाइल्स पर क्लिक करूँगा। टाइल्स पर क्लिक करने के बाद थ्री डॉट पर जाऊँगा। थ्री डॉट पर जाने के बाद थ्री डॉट पर जाने के बाद इधर से आपको जो है more to more to cow, more to cow को क्लिक करूंगा। मोर टू काउ क्लिक करने के बाद मैं चलाऊंगा बैक, बैक चलाऊंगा। इधर आप लोगों को लेबर दिख रहा होगा, लेबर पर क्लिक करूंगा। लेबर पर क्लिक करने के बाद आर्चिव, आर्चिव पर क्लिक करूंगा। आर्चिव पर क्लिक करने के बाद इधर देख लो आप, टाइल्स क्या फोटोज आ गया, फोटोज आ गया। ये पर्सनली हमारा ही रहा, ओनली फॉर हम देखेंगे और कोई नहीं देखेगा, ठीक है ना। अब इधर से मैं बैक हो जाता हूँ। ये रहा हमारा फर्स्ट ट्रिक, जो कि आप चाहेंगे कि आपका फोटोज ओनली फॉर आप ही देखें और अदरवाइज कोई नहीं देखे। यही ट्रिक मैं बताने चाह रहा था आप लोगों को।
ठीक है ना। मैं चलाता हूँ दूसरे वाले ट्रिक पे। दूसरा वाला, दूसरा वाला ट्रिक आप इससे भी ज़्यादा लाजवाब। आप, आप जब भी व्हाट्सएप से कोई भी वीडियो डाउनलोड करते हो, कोई भी आपका फ्रेंड अगर वीडियो भेजता है तो वो आप जब भी आप, आपके ग्रुपिंग वाला वीडियो ग्रुपिंग होता है, आपके व्हाट्सएप के अंदर ग्रुप बना हुआ होता है, ग्रुप में जो है <clears throat> दस बीस वीडियोज़ भे-, भेजता है एक बार में, तो वो उसमें चला जाता है। आपका, आपके सेलफोन में एक जी बी डाटा होता है, एक जी बी डाटा में जो है अगर दस वीडियो डाउनलोड किए तो आपका डाटा जाता है ख़त्म। आप लोगों कंफ्यूज हो जाते हो कि आखिर मेरा डाटा गया कहाँ गया। तो आप लोगों को, आप लोगों को पता नहीं कि आपके सेल फोन के अंदर ऐसा कोई सेटिंग ऑन होगा जिससे आपका डाटा चल ख़त्म हो जाता होगा। तो चलो मैं करके दिखाऊं कि आपका डाटा यूज आखिर होता कहाँ है। चलो ठीक है, मैं कर देता हूँ। इधर आप लोगों को, को लोगो दिख रहा होगा, लोगो पर क्लिक कर देना। लोगो पर क्लिक करने के बाद इधर आप लोगों को फोटोज सेटिंग दिख रहा होगा, फोटो सेटिंग को ऑन कर देना। फोटो सेटिंग ऑन करने के बाद आप जो है बैक इधर चले आना, आप जो है back and signing, signing first वाला जो है बैक ऑफ साइनिंग दिख रहा होगा, बैक ऑफ साइनिंग को ओके कर देंगे। बैक ऑफ साइनिंग को ओके करने के बाद आ जाएंगे आप नीचे, सबसे नीचे mobile data use, mobile data use पे चले आएंगे। मोबाइल डाटा यूज पे चले आएंगे। इधर आप लोगों को दिखेगा, इधर आप लोगों को दिखेगा कि फाइव एम बी में यूज करना है कि टेन एम बी में यूज करना है कि थर्टी एम जी में यूज करना है कि अनलिमिटेड यूज करना है। अगर आपके पास डाटा का कोई इशू नहीं है, आपके पास अनलिमिटेड डाटा है तो आप अनलिमिटेड पर कर दें, ठीक है ना। आपके पास डाटा का, डाटा का यूज कम होता है, डाटा यूज कम करना है तो पाँच M G, five M B पर कर दे, दस एम बी पर कर दे, या नहीं तो नो डाटा कर दे। नो डाटा करने का मतलब आप जब क्लिक करेंगे तभी वो क्लिक होगा, ओनली फॉर नहीं तो नहीं डाटा यूज नहीं होगा। ऐसे में होता है क्या कि ऐसे जो है अनलिमिटेड, अनलिमिटेड किया हुआ होता है तो ओनली आपके व्हाट्सएप पर जब भी कोई आपके फोटोज भेजेगा, वीडियो भेजेगा तो ओनली फॉर ये सिस्टम अपने आप वो रिकवरी कर लेता है, वो अपने आप लोडिंग हो जाने हो जाता है, जिससे जब डाटा हो जाता है यूज। तो इसी वजह से इस सेटिंग को आप यहाँ से सेव कर ले कि आपको कितना करना है, कितना एमबी का डाउनलोड करना है, उसी हिसाब से आपका जब भी व्हाट्सएप के अंदर कोई भी वीडियो आएगा, कोई भी मैसेज आएगा तो उतना ही एमबी यूज होकर के एंड हो जाएगा, ठीक है ना। ये रहा दूसरा वाला ट्रिक। चलो ठीक है, मैं बैक हो जाता हूँ, बैक हो जाता हूँ। वीडियो स्टार्टिंग में ही मैंने बताया था आपको कि तीसरा जो ट्रिक होगा वो सबसे लाजवाब और सबसे ज़्यादा फायदेमंद ट्रिक होगा। तो चलो मैं बता दूं तीसरा वाला ट्रिक। तीसरा वाला ट्रिक में होता है, ट्रिक में होता है क्या, आप जब <clears throat> photos होते हो, आप जब गैलरी के अंदर फोटोज रखते हो, फोटोज रखते हो, उसमें से होता है क्या कि आपका जो है पर्सनल दोस्त, जो कि आप का खुद का पर्सनल दोस्त या आप अपने सेल फोन को कभी पर्सनल दोस्त को दे देते हो, उसमें से कुछ फोटोज जो है वो करता है क्या कि कॉपी कर लेता है, लाइव में जा कर के कॉपी कर देता है, तो और कुछ आपको ब्लैकमेल करने लगता है कि भाई मेरे पास ऐसा सबूत है तुम्हारे लिए, तुम्हारे कारण कि मैं तुम्हें ब्लैकमेल कर रहा हूँ, ये फोटो लेने के लिए तुमको ये करना होगा, वो करना होगा, पचास तरह का बात बोलने लगता है। आप हो जाते हो कंफ्यूज, आप हो जाते हो टेंशनाइज कि आखिर इसके पास गया तो गया है फोटोज कैसे। आप होता है कि पर्सनली डॉक्यूमेंट रखते हो, पर्सनल फोटोज रखते हो, किसी गर्लफ्रेंड का फोटो रखते हो, अब वो आप नहीं छुपाना, छुपाना नहीं, छुपाना नहीं चाहते हो कि मैं छुपा लूं, पर छुप नहीं पाता है। और आपके दोस्त जो है फ्रेंड आकर के आपके सेल फोन में से जो कॉपी कर लेते हैं, कॉपीराइट मार देते हैं, लाइव पे जा कर के कॉपीराइट मार देते हैं। आप हो जाते हो कंफ्यूज, आखिर गया तो उसके पास सेल फोन पे गया तो गया, गया कैसे। तो इस टेंशन को दूर करने के लिए मेरे पास थर्ड ट्रिक जो सबसे ज़्यादा फायदेमंद ट्रिक बनने वाला है। तो चलो ठीक है, मैं वीडियो को ये मैं आपको ट्रिक बता दूं, तीसरा वाला ट्रिक बता दूं। आप जाओगे लोगों पे, लोगों पे जाने के बाद आप चले आओगे इधर, लोगों खुलने, लोगों को क्लिक करने के बाद इधर आ जाएगा फोटो सेटिंग पे। फोटो सेटिंग पे आने के बाद आप चले आओगे, चले आओगे इधर पार्टनर शेयरिंग, पार्टनर शेयरिंग पे चले आओगे। इधर से आपको इंडिकेट हो जाएगा कि हमारे सेल फोन से हमारे पार्टनर ने फोटो लिया कि ली, लिया कि नहीं लिया। ये और हैकिंग का भी प्रॉब्लम होता है कि आपको ये टेंशनाइज होगा रहेगा हमेशा ब्रांड के अंदर बना हुआ कि फोटोज गया तो गया कैसे, मेरे सेल फोन को हैक तो नहीं कर लिया मेरे फ्रेंड ने, मेरे फ्रेंड ने ही हैक किया तो किस नंबर से हैक किया, किस फ्रेंड ने हैक किया, ठीक है ना। ये सारा डिटेल यहाँ पे आपको क्लियर हो जाएगा। ये सेलफोन हमारे सेलफोन में कोई हैकिंग नहीं है, कोई मेरा वीडियो चोरी नहीं किया। मैं अगर सेलफोन देता भी हूँ तो मेरे सेलफोन से किसी ने वीडियो को लीक नहीं किया, ठीक है ना। तो ये मैं आशा करता हूँ कि मेरा भी ये तीनों का तीनों ट्रिक आपको बहुत फायदेमंद और लाजवाब आप करके देखेंगे, आपको बहुत फायदेमंद होगा, ठीक है ना। तो मैं आशा करता हूं कि मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Take and good bye.